कोरोना वायरस संक्रमण की चपेट में आने के बाद संक्रमण को मात देकर स्वस्थ भी लोग हो रहे हैं। गुरुवार को मेडिकल कॉलेज के आइसोलेशन वार्ड से 10 मरीजों को डिस्चार्ज किया गया। जिला प्रशासन के जिम्मेदारों ने करतल ध्वनि कर विदाई की। गुरुवार को स्वस्थ होकर हॉस्पिटल से बाहर निकले पेशेंट में अर्जुन नगर रतलाम की 35 वर्षीय महिला, ग्राम धामेंडी की 37 वर्षीय महिला, अरिहंत परिसर का 38 वर्षीय पुरुष, 16 वर्षीय युवती, 36 वर्षीय महिला, 9 वर्षीय बालक, राउटी का 35 वर्षीय पुरुष, बग्गी खाना रतलाम की 30 वर्षीय महिला, मोहन नगर की 35 वर्षीय महिला तथा दीनदयाल नगर रतलाम का 33 वर्षीय पुरुष शामिल है। सभी पेशेंट विगत 7 जुलाई को हॉस्पिटल में एडमिट किए गए थे। इस अवसर पर मेडिकल कॉलेज के डीन डॉक्टर संजय दीक्षित तथा हॉस्पिटल स्टाफ द्वारा स्वस्थ मरीजों का करतल ध्वनि से अभिनंदन किया गया। उल्लेखनीय है कि कोरोना संक्रमण से अब तक 242 महिला, पुरुष एवं बच्चे प्रभावित हो चुके हैं। इनमें से एक स्वस्थ हो टेक इनमें से एक स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। उनचालीस का उपचार मेडिकल कॉलेज का आइसोलेशन वार्ड में किया जा रहा है। वहीं से महिला व पुरुष कोरोना वायरस से जान गंवा बैठे हैं। बाइट रतलाम से नारायण चौधरी की रिपोर्ट।
दस मरीजों को रिलीव किया गया है। कुछ रतलाम के हैं, कुछ रतलाम के बाहर के हैं।
अच्छा फिलहाल सर अपने यहाँ एक्टिव केस अभी कितने हैं?
एज ऑन टुडे अभी 42 हैं।
फोर्टी टू अच्छा और सभी के स्वास्थ्य में?
सभी के स्वास्थ्य स्तर है। तीन जो हैं वो थोड़े उनकी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं तो आईसीयू में भर्ती किया, लेकिन वो भी सेटल्ड है।